जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बढ़िया horror series cabinet of curiosities के बारे में। दोस्तों, फ़िलहाल नेटफ्लिक्स पे इस सीरीज़ के दो एपिसोड्स रिलीज़ किए गए हैं और आज हम इस वीडियो में उन्हीं दोनों एपिसोड्स के बारे में बात करेंगे। फर्स्ट एपिसोड की कहानी का नाम है LOT 36। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम एक बूढ़े आदमी को देखते हैं जो कि अकेले अपने घर में रहता था। उसका एक स्टोर रूम था जो कि LOT 36 में था और वो वहाँ पे हर रोज मांस का टुकड़ा लेके जाया करता था। सुबह सुबह वो एक जानवर के मांस को काटता है ताकि वो उसे वहाँ पे ले जा सके, लेकिन तभी अचानक उसे हार्ट अटैक आ जाता है जिससे उसकी मौत हो जाती है। फिर हमें कुछ दिनों बाद की कहानी दिखाई जाती है जहां मिलिट्री वेटरन निक को देखते हैं जो कि काफी ज्यादा गरीब हो गया था। उसमें बहुत ज्यादा कर्जा था जिसकी वजह से लोग उससे कर्जा वसूलना चाहते थे। वो अब स्टोरेज खरीदता था ताकि वो उन्हें बेच के कुछ पैसे कमा सके। वो स्टोरेज कंपनी के बाहर पहुंचता है जहां पे उस बूढ़े आदमी के स्टोरेज पे बोली लगाई जा रही थी। वहां पे वो स्टोरेज को चार सौ डॉलर्स में खरीद लेता है क्योंकि उसे लग रहा था कि शायद उसके अंदर उसे कुछ मिलेगा जिसे बेच के वो पैसे कमा सकेगा और अपने सारे कर्जे को चुका सकेगा। उसके बाद निक उस स्टोरेज मैनेजर के पास जाता है और उससे कहता है कि वो उसे उसके लॉट का की दे दे। निक उससे कहता है कि वो यूनिट एक बूढ़े आदमी का था और वो बूढ़ा आदमी काफी वियर्ड था। वो उसे वहां पे उस बूढ़े आदमी की एक फुटेज दिखाता है जिसमें वो कूद कूद के अपने शटर के पास जा रहा था और उसे खोल के वो बहुत ही घंटे बाद वहां से बाहर निकला था। ये देख के निक उससे पूछता है कि आखिर वो उसे ये सब क्यों दिखा रहा है, तो एडी उसे बताता है कि उसे लगता है कि शायद उसके अंदर कोई ना कोई चीज होगी और अगर उसे कोई महंगी चीज मिले तो वो उसे ना भूले, उसे भी उसका कमीशन दे दे। ये सुन के निक उसे नजरअंदाज कर देता है और वहां से चला जाता है। वो अपनी गाड़ी के पास जाता है ताकि वो सामान निकाल के उसमें लोड कर सके। तभी एडी के पास एमिलिया नाम की एक लेडी आती है जो कि उस बूढ़े आदमी की मेड थी और वो हर महीना उस लॉट के लिए पे किया करती थी। वो एडी से कहती है कि उसे उस बूढ़े आदमी का स्टोरेज देखना है, तो वो उससे कहता है कि वो अब बिक चुका है और उसे अनुमति नहीं है उसे देखने की। वो लेडी उससे कहती है कि ऐसा कैसे हो सकता है, उसने बस एक महीना उसके लिए बिल नहीं दिया तो उसने वो बेच क्यों दिया। एडी उससे कहता है कि उनसे बहुत बड़ी गलती हो गई, लेकिन अब वो यूनिट बिक चुकी है जो कि वापस नहीं आ सकती। वो उसे निक को दिखाता है और उससे कहता है कि उस आदमी ने उसे खरीदा है तो वो जाके उससे बात करे। ये सुन के एमिलिया उससे बात करने के लिए जाती है तो निक उससे कहता है कि अगर उसे वो लॉट चाहिए तो वो एक हजार डॉलर उसे दे दे, लेकिन उस लेडी के पास उतने पैसे नहीं होते, इसीलिए निक उसे वहां से जाने के लिए कहता है और उससे कहता है कि वो उसकी कोई मदद नहीं कर सकता। फिर निक उस यूनिट को खोलता है और वहां पे उसे कई सारी प्राचीन चीजें दिखती हैं। वहां पे एक चीज नोटिस करता है कि वो लॉट बहुत ही छोटा है, इसीलिए वो अपने मैनेजर के पास जाता है और उससे कहता है कि उसका लॉट छोटा क्यों है। एडी उसे बताता है कि ये सारे लॉट बहुत ही सालों पहले बनाए गए थे और यहाँ पे कोई भी लॉट एकदम बराबर बिल्कुल नहीं है, कोई छोटा है तो कोई बहुत ज्यादा लंबा है, तो ये नॉर्मल सी बात है, तो इसके बारे में चिंता वो ना करे। उसके बाद वो अपने लॉट से कुछ सामान लेता है और अपनी गाड़ी में जाके रख देता है। उसे वहाँ पे सोने का एक कैंडल स्टैंड मिलता है और वहाँ पे एक पुरानी एल्बम भी थी जिसमें उस बूढ़े आदमी और उसकी बहन की तस्वीर थी। वहाँ पे उसे एक स्कल्पचर भी मिलता है जो कि बालों से बनाया गया था और एक प्राचीन टेबल और कुछ चेयर भी वहाँ पे मौजूद थी। उन सभी चीजों को बेचने के लिए ले जाने लगता है, लेकिन तभी उसके पास एक आदमी आता है जो कि उसे पीटता है और उससे कहता है कि वो उसके पैसे कब लौटाएगा। निक उससे कहता है कि वो चिंता ना करे, वो उसके पैसे बहुत ही जल्दी लौटा देगा।
और ये सुन के वो आदमी उसे एक हफ़्ते का समय देता है और वहाँ से चला जाता है। उसके बाद निक एडी के ऑफ़िस में जाता है और वहाँ की फ़र्स्ट एड किट यूज़ करता है। एडी उससे पूछता है कि उस लॉट में उसे क्या क्या मिला, तो वो उसे बताता है कि वहाँ पे उसे कुछ एंटीक पीसेज मिले जो कि सोने के थे और उसके उससे काफ़ी अच्छे पैसे भी मिलेंगे। एडी उसे एक खरीदने वाली का एड्रेस भी देता है और उससे कहता है कि वो उसके पास चला जाए। ये सुन के निक उसका शुक्रिया अदा करता है और उस लेडी के पास जाता है और वो लेडी जब उस कैंडल स्टैंड को देखती है तो वो काफ़ी खुश हो जाती है। वो उससे कहती है कि ये प्योर सोने का है लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा डिमांड में नहीं है, जिसकी वजह से वो इसके काफ़ी कम पैसे उसे दे पाएगी। जब वो टेबल और चेयर देखती है तो उसे पता चलता है कि वो सियांस टेबल है, जिसमें बैठ के लोग अक्सर आत्माओं को बुलाया करते थे। उस टेबल के अंदर एक बटन भी होता है और जब वो उसे दबाती है तो एक ड्रॉर खुलता है, जिसके अंदर से निक तीन डेवलिश किताबें निकालता है, जिसे देख के वो हैरान हो जाती है। वो कहती है कि ये किताबें बहुत ही ज़्यादा कीमती हैं और वो एक बंदे को जानती है जो ये किताबें खरीदने के लिए तैयार है। वो तुरंत उस बंदे को कॉल करती है और उसे वहाँ पे बुलाती है और जब वो बंदा वहाँ पे आता है तो उन सब चीज़ों को देख के बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है। वो सियांस टेबल के उसे पैसे देता है और उससे कहता है कि वो बुक भी खरीदना चाहता है। ये बुक्स बहुत ही ज़्यादा महँगी हैं और इसका एक चौथा वर्जन भी है, जिसको अगर किसी ने पा लिया तो वो डीमन को अपनी दुनिया में बुला सकता है और वो उसे अपने इशारों पर नचा सकता है, मानो कि वो उसका पुतला हो। निक उससे कहता है कि इस टेबल में सिर्फ़ उसे तीन बुक मिली हैं, तो वो आदमी उससे कहता है कि वो चौथी बुक पाना आसान नहीं है। अगर वो उसके लिए चौथी बुक लेकर आएगा तो वो उसे चार लाख डॉलर देने के लिए तैयार है, लेकिन उस बुक को पाना इतना आसान बिल्कुल नहीं है। वो बुक डीमन से अटैच होती है और अगर कोई दूसरा बंदा उसे छूता है तो वो जल जाती है। ये सुन के निक उससे कहता है कि उसे उसकी बकवास नहीं सुननी है, उसके साथ लॉर्ड में चले और वो दोनों मिलकर उस चौथी बुक को ढूंढेंगे। जब वो दोनों कार में वहाँ पे जा रहे होते हैं तो वो बंदा निक से कहता है कि वो उस फैमिली को अच्छी तरह जानता था जिसका यूनिट उसने खरीदा है। वो फैमिली बहुत ही बड़ी थी जिनका यूरोप में स्टील का बिज़नेस था। वर्ल्ड वॉर टू के दौरान वो लोग अमेरिका आ गए और उन लोगों ने ढेर सारे वेपन्स बनाए जिससे उनके पास बहुत सारा पैसा आया। वो बूढ़ा आदमी बहुत ज़्यादा लालची हो गया था, जिसकी वजह से वो डीमन की पूजा करने लगा था और उसने उसकी वजह से अपनी फैमिली को भी चोट पहुंचाया था। उसने एक कल्ट ज्वाइन कर लिया था और उसने अपनी बहन की बलि चढ़ा दी, जिसकी वजह से डीमन ने उसे पोजेस कर लिया था और तब से ही वो बंदी गायब हो गई थी। सभी लोग जब उसे ढूँढने लगे तो वो उसे कहीं पे भी नहीं मिली थी। निक को उसकी बातों पे यकीन नहीं होता और वो दोनों यूनिट पे पहुँचते हैं, जहाँ वो दोनों उस बुक को ढूँढने लगते हैं, लेकिन उन्हें वो बुक कहीं पे भी नहीं मिलती। तभी उस बंदे को वहाँ पे उस बूढ़े आदमी की बहन की मिसिंग रिपोर्ट्स नज़र आती हैं, जिससे वो समझ जाता है कि ज़रूर उसने ही अपनी बहन को गायब किया था। जब वो दोनों उस यूनिट की दीवार पे देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि वो दीवार काफ़ी खोखली है। तभी उनकी नज़र नीचे पड़ती है जहाँ पे एक ताला लगा होता है और वो उस ताले को खोलते हैं जिसके अंदर एक सीक्रेट दरवाज़ा था। वो उसके अंदर जाते हैं जहाँ पे उन्हें एक टनल मिलती है। जब वो आगे बढ़ते हैं तो उन्हें एक रूम नज़र आता है जहाँ पे ज़मीन पे डिमोनिक सिंबल बनाया हुआ था और उसके बीचों बीच एक लेडी की डेड बॉडी पड़ी हुई थी, जिसके मुँह के अंदर एक क्रीचर था जो कि डीमन था। ये देख के वो बंदा समझ जाता है कि उसने अपनी बहन को यहीं पे कैद कर रखा था और उसने उस डीमन को समन किया था, जिसकी वजह से डीमन ने उसकी बहन के शरीर को अपना लिया था। और दोस्तों इसीलिए वो बूढ़ा आदमी हर रोज मांस लेके जाया करता था ताकि वो उस डीमन को भूखा ना रख सके और उसे भर पेट खाना खिला सके।
निक ये सब देख के बिल्कुल नहीं डरता और वो उस क्रॉस को पार कर देता है और तभी वो डीमन की नींद खुल जाती है और वो बुक लेके वहाँ से जाने लगता है। वो डीमन उठ के उस आदमी को काट खाता है और वहीं पे उसकी मौत हो जाती है और तभी वो बुक अचानक जलने लगती है जिसे देख के निक हैरान हो जाता है। तभी वो डीमन आज़ाद हो जाता है और निक का पीछा करने लगता है और निक उस यूनिट से भाग के एग्जिट दरवाजे पे पहुंचता है और उसे खोलने की कोशिश करता है। तभी वो दरवाजे के बाहर उसकी नौकरानी को देखता है जिससे वो कहता है कि वो जल्दी से दरवाजा खोले, लेकिन वो लेडी उससे कहती है कि वो उसकी इसमें मदद नहीं कर सकती क्योंकि जब उसने उससे वो यूनिट मांगा तो उसने उसे नहीं दिया और अब उसके साथ जो भी होगा वो उसका जिम्मेदार है। ये सुन के निक हैरान हो जाता है और वहां से भागने की कोशिश करता है, लेकिन तभी वो डीमन उसे पकड़ लेता है और उसे जान से मार डालता है और इसी के साथ ही एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो दोस्तों ये थी पहले एपिसोड की कहानी। ये कहानी आपको कैसी लगी आप हमें comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब हम चलते हैं दूसरे कहानी की तरफ जिसका नाम है the graveyard rats. Episode की स्टार्टिंग में हम दो चोरों को देखते हैं जिन्होंने ग्रेव खोदी हुई थी और वहां पे मौजूद लाश के शरीर से वो गोल्ड चुरा रहे थे। तभी वहां पे ग्रेवयार्ड का केयर टेकर मेसन आता है जो कि उन पे गन तान देता है और उनसे कहता है कि वो तुरंत यहाँ से भाग जाए वरना वो पुलिस को इत्तला कर देगा। ये सुन के वो दोनों चोरों से सारा माल दे देते हैं और वहां से भाग निकलते हैं और उसके बाद मेसन खुद ग्रेव में जाता है ताकि वो लाश से कुछ चुरा सके। वो उस लाश को देखता है जो कि एक बड़े घराने की लड़की की थी और जब वो उसका मुंह खोलता है तो उसके अंदर उसे सोने का दांत नजर आता है। वो सोने के दांत को निकालता है और बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है, लेकिन तभी उसका दांत अचानक नीचे गिर जाता है। जब वो उसके दांत को ढूंढने की कोशिश करता है तो एक चूहा उसे काट खाता है, जिससे वो समझ जाता है कि उस दांत को उस चूहे ने निगल लिया है। ये देख के वो ग्रेव को बंद कर देता है और एक बंदे के पास जाता है। वो उसे सारे माल पकड़ाता है और उससे कहता है कि उसे आज यही सब मिला। तो बंदा उसे डांटता है और उससे कहता है कि इससे वो उसका कर्जा नहीं चुका सकेगा, उसे और भी माल चाहिए वरना वो उसे जान से मार डालेगा। ये सुन के मेसन उसे बताता है कि आजकल कोई अमीर बंदा नहीं मर रहा है, जिसकी वजह से ग्रेवयार्ड में बहुत ही गरीब लोग आ रहे हैं और अब ग्रेवयार्ड में एक नई मुसीबत भी आ गई है। उस ग्रेवयार्ड में ढेर सारे चूहे हो गए हैं जो कि कई सारे सामान चुरा के ले जाते हैं और उन चूहों से बचना बहुत ही मुश्किल है जो कि उसका एक सोने का दांत भी ले गए हैं। वो बंदा उसकी बातों पे यकीन नहीं करता और उससे कहता है कि वो बकवास करना बंद करे, वो किसी भी हाल में उसे पैसे दे वरना वो उसे जान से मार डालेगा। अगली सुबह मेसन एक मॉर्ग में जाता है जहां वो अपने दोस्त से मिलता है और उससे कहता है कि वो उसे लाशें दिखाए जिससे वो सामान चुरा सके। वो बंदा उससे कहता है कि अगर पुलिस को इस बारे में पता चला तो वो उसे गिरफ्तार कर लेंगे, तो वो यहाँ से चला जाए और उसका टाइम वेस्ट ना करे। मेसन उससे कहता है कि वो उसके लिए उसकी बॉटल लेकर आया है, जो ही ड्रग की बॉटल थी जिसे लेके वो बंदा खुश हो जाता है और उसे मॉर्ग में ले जाता है सारी डेड बॉडीज दिखाने के लिए। मेसन सारी डेड बॉडीज को देखता है और उसे पता चलता है कि सारी डेड बॉडीज बहुत ही ऑर्डिनरी हैं, जिनके सोने के दांत नहीं हैं, इसीलिए वो उनसे पैसे नहीं कमा सकेगा। तभी उसे पर्दे के पीछे एक लाश नजर आती है तो बंदा उससे कहता है कि वो उसके बारे में सोचे भी ना, वो बहुत ही अमीर बंदे की लाश है और उसे खरोच भी नहीं आनी चाहिए।
ये सुन के मेसन उसकी बात नहीं मानता और अंदर जाता है, जहाँ वो उसके दांत देखता है जो कि लगभग सारे ही सोने के थे। ये देख के वो उन दांतों को निकालने की कोशिश करता है, लेकिन वो बंदा उसे रोकता है और तभी वहाँ पे कुछ लोग आ जाते हैं जो कि उस आदमी के रिलेटिव थे। उस आदमी की बीवी वहाँ पे आती है और उसकी लाश देख के बहुत रोती है और वो अपने नौकर से कहती है कि उसके पति की एक आखिरी निशानी थी कि जब उन्हें गाड़ा जाए तो उनकी पुश्तैनी तलवार के साथ ही उन्हें गाड़ा जाए, जो कि पूरी सिल्वर की बनी है और वो बहुत ही महँगी है। मेसन छुप के उसकी सारी बातें सुन लेता है और बहुत ज्यादा खुश हो जाता है क्योंकि उसके हाथ में बहुत बड़ी चीज लगने वाली थी। उसके बाद मेसन अपने घर पहुंचता है और सोचने लगता है कि आखिर वो इतने सारे पैसों का क्या करेगा। तभी उसे अपनी सीलिंग में कुछ लटका हुआ नजर आता है और जब वो उसे निकालता है तो देखता है कि वो चूहे हैं जो कि उसके ऊपर गिरने लगते हैं और वो इससे बहुत ज्यादा डर जाता है। तभी उसकी आंखें खुल जाती हैं और उसे पता चलता है कि ये सिर्फ एक सपना था। दोस्तों, उसे चूहे से बहुत ज्यादा डर लग रहा था कि उससे पहले कहीं वो उसके सामान को चुरा के ना ले जाएं। अगली सुबह वो चर्च में जाता है और उस आदमी के फ्यूनरल में पार्ट लेता है और नजर रखता है कि आखिर उसे कहाँ पे गाड़ा जा रहा है। उसे गाड़ने के बाद रात को वो उसे डिगअप करता है और जब वो कास्केट खोलता है तो देखता है कि उसके अंदर कोई भी लाश नहीं है। ये देख के वो हैरान हो जाता है और तभी उसे वहां पे एक बड़ा सा गड्ढा नजर आता है जिसके अंदर से वो देखता है कि वो चूहे उसे घसीट के ले जा रहे हैं। ये देख के वो बहुत डर जाता है और उसके अंदर जाके उसका पीछा करने लगता है क्योंकि उसे पैसे चाहिए थे ताकि वो जिंदा रह सके। वो चूहे की सुरंग में घुस जाता है और उनका पीछा करने लगता है, लेकिन तभी अचानक उसका पैर एक पत्थर पे जा लगता है और वो सारे पत्थर नीचे गिरने लगते हैं, जिससे उसका रास्ता ब्लॉक हो जाता है और अब वो वहां से बाहर नहीं निकल सकता था। जब वो आगे बढ़ता है तो कुछ चूहे उस पर हमला कर देते हैं, लेकिन वो अपनी बंदूक निकाल के उन्हें शूट करता है और गलती से वो गोली उसके पैर पे लग जाती है, जिसकी वजह से वो जख्मी हो जाता है और वो सभी चूहे वहां से भाग जाते हैं। तभी वो उस सुरंग में एक बहुत ही विशाल चूहे को देखता है जो कि इतना बड़ा चूहा था कि वो उसे कच्चा ही खा जाता। उसे देख के वो बहुत डर जाता है और छुप जाता है, लेकिन तभी वो चूहा उसके सामने आता है और उसको सूंघने लगता है। वो तुरंत अपनी गन उठा के उसे शूट करता है, जिससे कि वो चूहा उस पर हमला कर देता है। लेकिन तभी मेसन वहां से भागता है और वो एक जगह जाके गिर जाता है जहाँ पे उसे इंसान के कंकाल नजर आते हैं, जिसे देख के वो बहुत ज्यादा डर जाता है। वो समझ जाता है कि यहाँ पे वो विशाल चूहा रहता है जो कि इंसान की बॉडीज को खा के यहाँ पे फेंक देता है। उस कंकाल में उसे कई सारे सोने भी मिलते हैं, जिसे देख के वो खुश हो जाता है और वो ढेर सारे सोने को जमा कर लेता है। जब वो आगे बढ़ता है तो उसे वहाँ पे एक प्राचीन ब्लैक चर्च नजर आता है, जहाँ पे एक अजीब तरह की मूर्ति थी जो कि किसी प्राचीन क्रीचर गॉड की थी। उसके सामने वो एक कंकाल को देखता है जो कि उस गॉड का सबसे बड़ा पुजारी था और उसके गले में उस गॉड का इकलौता लॉकेट होता है जो कि प्योर सोना था और उसकी कीमत बहुत ही ज्यादा थी। मेसन बिना कुछ सोचे समझे उस लॉकेट को निकाल लेता है, जिससे कि वो बंदा जिंदा हो जाता है और उससे कहता है कि ये चीज उसकी है तो वो उसे दे दे। मेसन ये देख के हैरान हो जाता है और तुरंत वहां से भागने लगता है, लेकिन वो कंकाल उसका पीछा करता है ताकि वो अपनी चीज उससे वापस ले सके। तभी मेसन अपने आगे उस बड़े से चूहे को देखता है, जिसे देख के वो डर जाता है और पीछे वो कंकाल उसका पीछा कर रहा था। वो सोचता है कि अब वो क्या करे और जब वो चूहा उस पर हमला करने आता है तो वो ऊपर से एक बड़ा सा पत्थर गिरा देता है, जिससे वो चूहा पिचक जाता है और उसकी मौत हो जाती है। तभी वो कंकाल उसे पकड़ने की कोशिश करता है और उससे कहता है कि वो उसे उसकी चीज वापस लौटा दे।
लेकिन मेसन उसकी नहीं सुनता और वहाँ से आगे बढ़ने लगता है। तभी उसे एक लाइट नजर आती है जिसे देख के वो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि उसे लग रहा था कि शायद वो सूरज की रोशनी है जो कि बाहर का रास्ता उसे दिखाएगी। जब वो उस रोशनी की तरफ जाता है तो वो देखता है कि वो सिर्फ एक कास्केट है जिसके ऊपर मेटल की प्लेट लगी हुई है जो कि अपने आप चमक रही थी। ये देख के वो बहुत ज्यादा डर जाता है और जोर से चिल्लाता है और तभी वो सभी चूहे वहां पे आके उस पर अटैक कर देते हैं और उसका सारा सामान लेके वहां से चले जाते हैं और उसके अंदर घुस के वो उसका मांस खाने लगते हैं। तभी दो बंदे वहां पे आते हैं जो कि उसकी ग्रेव खोदते हैं और उसे देख के वो दोनों हैरान हो जाते हैं क्योंकि वो दोनों वही चोर थे जिन्हें स्टार्टिंग में उसने भगाया था। तभी वो उसके बॉडी के अंदर से ढेर सारे चूहे निकलता हुआ देखते हैं और डर के मारे वो वहां से तुरंत भाग निकलते हैं, जिससे कि ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। दोस्तों ये जो लॉकेट इसमें दिखाया गया है वो शायद अमर होने का लॉकेट है। बेशक इंसान का मांस पूरी तरह गल जाए लेकिन उस लॉकेट की मदद से वो जिंदा ही रहेगा, क्योंकि जब मिशन ने उस कंकाल से वो लॉकेट हटाया तो वो जिंदा था और वो उसे वापस पाने की कोशिश कर रहा था। और एंड में हम मेसन के गले में भी वो लटका हुआ देख पाते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि मेसन भी अब जिंदा ही रहेगा, लेकिन उसकी बॉडी पूरी तरह चूहे खा जाते हैं, जिससे अब वो सिर्फ एक कंकाल ही रहेगा। तो दोस्तों ये थी दो एपिसोड्स की कहानी। नेक्स्ट एपिसोड्स हम बहुत जल्दी लाएंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबा दीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।